क्या आप अभी भी सोच रहे हैं कि जियो का अगला प्लान क्या होगा? क्या आप अभी भी सोच रहे हैं कि जियो का ऑफ़र अभी भी फ्री रहेगा कि नहीं? आपको ये तो नहीं लग रहा है कि जून के बाद जो जुलाई 15 तक समर सरप्राइज़ ऑफ़र है वो बंद हो जाएगा? तो इस सब सवाल का जवाब जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Ravne Infotech. तो हम सबसे पहले बात करते हैं जियो की शुरुआती दिनों का, जब जियो का सिम सिर्फ लाइफ हैंडसेट के साथ आता था और लोग उसे हॉटस्पॉट की तरह यूज़ करते थे। फिर वो दिन भी आया जब जियो के सिम फ्री या कुछ पैसे देकर मिला करता था। हम सब वो दिन भी देखे जहाँ पर जियो के सिम लेने के लिए लंबी लंबी लाइनें और कतारें लगी रहती थी। और उसके बाद हमने वो दिन भी देखा जब जियो हर एक आदमी का ज़रूरत बन गया। दोस्तों, पहले के प्लान और अब के प्लान जियो के क्या हैं और आगे आने वाले प्लान क्या हो सकते हैं, इसलिए मैं आपको बताता हूं कि इससे पहले जियो जब सितंबर में अनाउंसमेंट किया कि जियो 31 दिसंबर तक अनलिमिटेड डाटा के साथ फ्री है, तब लोगों का खुशी का ठिकाना नहीं रह गया था। फिर उसके बाद ऑफिशियली मुकेश अंबानी ने Happy new offer का अनाउंसमेंट किया जो कि 31 मार्च तक चला और लोग जियो से बहुत हद तक जुड़ते गए। और भारत जैसे इस 2G और 3G वाले देश में जहां पर 3G भी 2G की स्पीड में चलता है, वहां 4G का सपना साकार किया इस रिलायंस डिजिटल ने। इसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। अब हम बात करते हैं मुद्दे की, और अभी जून ख़त्म हो गया है और जुलाई का समर सरप्राइज़ ऑफ़र भी ख़त्म होने को चला। अभी जो पैक एक्टिव है वो ट्रिपल डी ऑफ़र पैक है, जिसे धन धनाधन पैक भी कहते हैं। तो दोस्तों, घबराने की कोई बात नहीं है। सबसे पहले जब jio welcome offer आया था, उसके बाद Jio Happy new offer आया, तो jio prime membership के लिए एक पैक निकाला। इसके लिए हमें नाइन्टी नाइन रुपीज़ देना पड़ता था और जिसका वैलिडिटी था 1 अप्रैल 2017 से 31 मार्च 2018 तक। इसके बाद PRIME MEMBERSHIP की डेट भी बढ़ा दी गई थी, लेकिन दूसरे टेलीकॉम कंपनियां जियो को इस तरह से बढ़ता देख यहाँ पर ट्राई को आदेश दिया गया कि इस तरह से जियो इतना फ्री ऑफ़र नहीं निकाल सकती, जिसके बाद से jio prime membership 15 अप्रैल तक बंद कर दिया गया और समर सरप्राइज़ ऑफ़र था वो 15 अप्रैल तक ही चला। तो जो लोग समर सरप्राइज़ ऑफ़र नहीं ले पाए थे वो धन धनाधन ऑफ़र लिए, और समर सरप्राइज़ ऑफ़र और धन धनाधन ऑफ़र दोनों एक दूसरे से काफ़ी अलग है। तो आगे मैं यही चीज़ आपको बताता हूँ। ट्रिपल डी पैक जो आप लोगों ने लिया होगा, जिसका नाम है धन धनाधन पैक, इसके लिए आपने तीन सौ नौ रुपया दिया होगा और साथ में आपको निन्यानवे रुपया भी PRIME MEMBERSHIP के लिए देना पड़ेगा। टोटल आपको चार सौ आठ रुपया आप लोग दिए होंगे।
1GB के पैक के लिए। अगर हम बात करें 2GB के पैक के तो आप लोगों ने 509 दिया होगा पैक के लिए और 99 PRIME MEMBERSHIP के लिए। ये दोनों जो 1GB और 2GB का पैक था, इसके लिए जो वैलिडिटी है वो 84 डेज़ का है और ये समर सरप्राइज ऑफर से डिफरेंट है। तो दोस्तों आप लोग को यही पता होगा कि जो रिलायंस जियो जो बातें कर रही है कि jio prime membership जो सिम है वो 15 अप्रैल तक ही आपका वैलिड था, उसके बाद ये नहीं लिया जा रहा है। तो मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि आप अगर अभी भी जाएंगे रिटेल में या फिर स्टोर में रिलायंस जियो का सिम लेने के लिए तो ये अभी भी PRIME MEMBERSHIP मतलब सिम का जो भी कॉस्ट है नाइन्टी नाइन रुपीज़ वो आपको लेने के बाद ही ये सिम आपको मिलेगा। मैं एक एग्जांपल की आपको बता दूँ, कल को ही मैंने एक सिम लिया जो कि 2GB का पैक था और जाहिर सा बात है कि ये ट्रिपल डी बंडल पैक ही होगा क्योंकि समर सरप्राइज ऑफर ख़त्म हो चुका है। तो इसके लिए मुझे दुकानदार ने छः सौ रुपये का डिमांड किया और जब मैंने पूछा तो उन्होंने बताया कि पाँच सौ नौ रुपये जो आपका पैक का है, क्योंकि मैंने 2GB का पैक लिया था तो पाँच सौ नौ रुपये जो था वो मेरा 2GB का पैक के लिए था जो कि एटी फोर डेज़ के लिए है और नाइन्टी नाइन रुपये जो था वो आपका PRIME MEMBERSHIP के लिए था। तो जो बात है जो PRIME MEMBERSHIP जो ख़त्म हो गया ऐसा कुछ नहीं है, अभी भी जियो अपने कस्टमर से सिम का जो प्राइस है ninety nine rupees prime membership के लिए एक साल के लिए वो अभी भी ले रही है और अभी भी आप सिम खरीद सकते हैं। तो दोस्तों विथ प्रूफ मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो आपके मोबाइल में अभी ऑफ़र है वो क्या है और किस तरह से ये ऑफ़र आपका काम करता है। तो सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा माई जियो में और माई जियो में देखिए इस तरह से मैं यहाँ पर अपने मोबाइल में चला गया हूँ और ये प्राइम मेंबर का लोगो दिखा रहा है क्योंकि मैंने इसे पहले ही ले रखा है। अब इसके बाद आपको माई स्टेटमेंट में जाना होगा और जब आप सुपर समर ऑफर करवाए थे उस तारीख का ही आपको यहाँ पर विकल्प तलाशना होगा। और यहाँ पर जब आपका समर सरप्राइज़ 1 अप्रैल से 30 अप्रैल के बीच में था तो वहाँ मैंने ये डाल दिया है और इस तरह से देखिए ये मेरा जो भी डेटा है सामने निकाल कर ले आया है। तो जो डेटा यहाँ पर है वो यहाँ पर आपको दिखा रहा है कि जो मेरा कौन सा प्लान है यहाँ पर और किस तरह से ये काम कर रहा है और आगे आने वाले कौन से प्लान है यहाँ पर वो शो करेगा। तो इसके लिए प्लान डिटेल्स में मैं गया और देखिए प्लान डिटेल्स में जाने के बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो मेरा कि कब तक मेरा वैलिड है। तो जो मेरा वैलिड है वो 21 जुलाई 2017 तक है और उसमें ये दिखा रहा है कि मेरा जो है समर सरप्राइज ऑफर 303 का पैक है और साथ में मैंने 2 नंबर में jio prime membership ले रखा है जो कि निन्यानवे रुपये का है और ये 31 मार्च 2018 तक वैलिड है। और आप नीचे की तरफ देख पाएंगे अगर तो मेरा वहाँ पर अपकमिंग प्लान्स भी यहाँ पर दिखा रहा है दोस्तों। तो आप मैं आपको जितनी भी जानकारी है मैं आपको डिटेल्स में बता देता हूँ कि मैंने समर सरप्राइज ऑफर लिया है। आप भी अपने ऑफ़र को वहाँ पर चेक कर पाएंगे कि आपने समर सरप्राइज ऑफर लिया है या फिर आप ट्रिपल डी बंडल पैक लिए हैं। तो इसके लिए मैं आपको थोड़ा डिटेल्स में बताता हूँ कि जो समर सरप्राइज ऑफर था वो 90 दिनों का था। तो मैंने इसे या फिर आप लोगों ने 15 अप्रैल के पहले ही लिया होगा क्योंकि 15 अप्रैल के बाद ये बंद हो गया था। तो 15 अप्रैल से आपका ये 90 दिन का पैक था। तो अप्रैल, मई, जून और जुलाई, तो यानी कि अप्रैल से 3 महीने मई, जून और जुलाई, 15 जुलाई को ये ख़त्म हो जाएगा। तो आपको लगता है कि 15 जुलाई के बाद आपको क्या करना होगा, तो 15 जुलाई के बाद आपको कुछ नहीं करना है, बस वेट करना है। क्योंकि यहाँ पर अगर आपने अगर 1 जीबी का प्लान लिया है तो उसके लिए आपने 303 रुपये दिया होगा और इसके बाद आपका 15 जुलाई के बाद वो ऑटोमेटिकली 28 दिन के लिए वो ऐड हो जाएगा। अगर आपने ऐसा किया है कि आपने 1 जीबी का प्लान भी लिया और साथ में 2 जीबी का प्लान लिया है तो 15 जुलाई के बाद आपका 2 मंथ वो फ्री हो जाएगा। पहले 1 जीबी वाला प्लान चलेगा, फिर आपका 2 जीबी वाला प्लान चलेगा। तो यानी 15 जुलाई के बाद आपका 2 महीना कुछ सोचने का ज़रूरत नहीं है, वो आपका रेगुलर चलते रहेगा। जो लोग धन धनाधन ऑफ़र वाले हैं वो अगर अप्रैल के बाद अगर अपना रिचार्ज करवाए होंगे तो उस दिन से 84 डेज़ उनका काउंट किया जाएगा और उसके बाद उनका समर सरप्राइज ऑफ़र की तरह जो एक्स्ट्रा डाटा उन्होंने 1 जीबी या 2 जीबी वाला डलवाया है उसका फ़ायदा वो नहीं ले पाएंगे। और एक इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, मेरे चैनल पर एक मेरे चैनल में नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, वो मेरे एक दोस्त का चैनल है और वो गिव अवे करने वाले हैं। तो प्लीज़ आप वहाँ पर विजिट कीजिए और उनके चैनल में जो भी गिव अवे उसका फ़ायदा उठाइए, क्योंकि गिव अवे में कुछ ना कुछ आपको गिफ्ट मिलेगा अगर पार्टिसिपेट करते हैं तो। और इस तरह से आप तो I hope दोस्तों कि मैं जो बात आपको समझाना चाह रहा हूँ वो यह बात है कि आपने अगर समर सरप्राइज ऑफ़र लिया है 15 अप्रैल का तो वो 90 दिनों का है, इसके हिसाब से आपका 15 जुलाई को ये ख़त्म हो जाएगा। लेकिन आपने जो पैक डलवाया है 303 का या 499 का, वो एक महीना अगर आपने एक पैक डलवाया हो तो 15 जुलाई के बाद एक महीना आपका फ्री रहेगा, तब तक आपको रिचार्ज करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर आपने ट्रिपल डी बंडल पैक करवाया है तो आपका बस वो 84 डेज़ तक ही काउंट होगा, उसके बाद आपका समर सरप्राइज की तरह एक महीना नहीं रहेगा। मान लिया जाए कि आपने 15 अप्रैल को ट्रिपल डी पैक करवाया हो तो 3 महीने के बाद वो ख़त्म हो जाएगा और आपको रिचार्ज करवाना पड़ेगा। तो इस तरह से मैं आपको यहाँ पर ये समझाना चाह रहा हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करते रहिए और ऐसे ही देखते रहिए Ravne Infotech.